हेलो फ्रेंड्स वेल्कम तु स्राणी स्राबड़ चानल आज हम डेखेंगे लेमन सेम्या उपमा और इसके लिए क्या-क्या इंग्रेडियन चाहिए देखेंगे सेम्या रोस्टेड सेम्या हाईए लेमन सॉल्ट हल्डी ग्रीन मिच्ची काजू सर्सो जीरा चना डाल उरत डाल करेलिय। फर्स्ट हम सेम्या को बॉयल करेंगे यहाँ पर मैं एक बोल ली हूँ बॉयल करने के लिए श्टावान कर दीजिए और पानी डालिए इसमें अब हम जीतने सेम्या ले हैं उतना पानी डालेंगे यहाँ पर एक बोटल फुल पानी डी हूँ और इस पानी में मैं हल्डी और सॉल्ड डाली हूँ इसको बॉयल होने देंगे पांच मिनित तक ठकल लगाकर फ़ड़ा मेडियम फ्लेम में ही रखिए और पांच मिनित तक बोईल होने देंगे इसको और यह भी हमारा वाटार बोईल हो रहा है अच्पे बोईल हो गया है रिसमेजिजिए और इसमेमिय भी हम सेमिय को डालेंगे 2 मिनिट तक बोईल होने देंगे सेम्या tv 80% ही कुक होना है तब तक बोईल करेंगे इसको अच्छे से मिला दीजिए फिर धकन देकर इसको बोईल करेंगे दो मिनिट तक फिर हम ज़ंगे 2 मिनिट के बाद देखेंगे धकन ख़ल लिया है और इभी देखिए सेमे 80% कुक हो गया है और 30% कुक नहीं हुआ है इसको हम इस्टाव वाप कर लीजिए और इसको वाटर स्टेइन करेंगे इसको और इभी मैं इसको वाटर स्टेइन कर ली हूँ इभी थोड़ा थंडा पानी से इसको इसे थंडा करेंगे इभी सेमिया को पांच मिनिट तब थंडा होने देंगे फिर हम इसको बनाएंगे लेमन सेमिया और हम इभी कड़ाई लेंगे ज्यासोन करेंगे थोड़ा गरम होने के बाद तीन स्पून ओयल डालेंगे इभी तीन स्पून ओयल डाल दीजिए इसको गरम होने देंगे फिर इसमें सच सो और जीरा डालेंगे और डाल चना डाल इसको थोड़ा फ्राई करेंगे काज भी डाल दीजिए मेडियम फ्लम में रखें और इसको थे रिरे फ्राई कर लिए अब यह इसमें ग्रेंच इली डालेंगे तरीली इसको प्राई ना ड़ेंगे और यह अच्छे से प्राई हो गया है इसमें अभी प्राई डाले गिए प्राई कि अब यह अच्छे से थंडा हो गया है और इसको डाल दीजिए और अच्छे से मिक्स करना है कि घीरे-घीरे मिक्स कर लिए इसको और आप यह नौन स्टिक कला ही यूज़ करने की ताइम एके शिटीक यूज़ करिए तो तूट सकता है सेमिया अच्छी से मिक्स कर लेगी है कि इसमें थोड़ा सॉल्ट डालेंगे हम पानी बॉयल करने ताम सॉल्ट डाले थे तो ज्यादा सॉल्ट में लगेगा थोड़ा ही लगेगा तो इसको अच्छे से मिक्स कर लिए अच्छे से मिक्स हो गया है अच्छे से मिक्स होने के अच्छे बाद स्टाव आप कर लीजिए फिर इसमें लेमन जूस डालेंगे भी और इभी लेमन जूस डालेंगे उसके उपर लेमन जूस डालने के बार इसको अच्छे से मिक्स करिए और यह अच्छे से मिक्स हो गया है इसको दो मिनिट तक थंडा होने देंगे और सब करेंगे भी लेमन से में उपमा रेडी फ्रेंड्स अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक शेर कॉमेंट सब्सक्राइब कर लीजिए आप जरूर ट्राइब करना और एक इंट्रेस्टि आपके सामने आऊंगी तब तक के लिए बाबाई थाइंक्स पूर वाजिंग इस वीडियो